हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT education में। दोस्तों आज है 12 जुलाई और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 12 जुलाई 2024 के most important daily current affair के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। शुरुआत करेंगे दोस्तों हम लोग अपने कल के रिवीजन से। कल हम लोगों ने जो भी चीजें पढ़ी थी उसका एक मिनट में रिवीजन करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे आज की Current Affairs की तरफ। कल हम लोगों ने पढ़ा था 11 जुलाई को मनाया गया विश्व जनसंख्या दिवस और महाराष्ट्र राज्य सरकार ने ईडब्ल्यूएस और ओबीसी लड़कियों के लिए मुफ्त उच्च शिक्षा की घोषणा की है। इसके अलावा यूनेस्को के द्वारा 11 नए बायोस्फीयर रिजर्व नामित किए गए हैं। राजस्थान राज्य जो है सड़क सुरक्षा कार्य योजना अपनाने वाला पहला राज्य बना है। टीम इंडिया के नए मुख्य कोच बने हैं गौतम गंभीर। और अभी बीएसएफ जो है ये एसबीआई के साथ मिलकर के श्रीनगर में गो विद द ट्रीज वृक्षारोपण अभियान शुरू किया। सोलहवें वित्त आयोग ने पांच सदस्यीय सलाहकार परिषद का गठन किया है। सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं अरविंद पनगड़िया जी। इसके अलावा पेरिस ओलंपिक 2024 में अडानी ग्रुप जो है ये टीम इंडिया को स्पॉन्सर करेगी। भारत और रूस के बीच 2030 तक 100 बिलियन डॉलर तक का व्यापार होने की संभावना है। और अभी हाल ही में महिला उद्यमिता मंच और ट्रांस यूनियन सिविल इन दोनों के द्वारा उद्यमियों को, खास करके महिला उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए शहर क्रेडिट शिक्षा कार्यक्रम शुरू किया गया है। ये टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है एक मिनट में रिवीजन। साथियों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूंगा। जैसा कि आप जानते हो, इंडिया में डॉक्टर्स और हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स की कितनी ज़्यादा कमी है। केवल 15% ही हेल्थ केयर सिस्टम में डॉक्टर्स होते हैं, बाकी 85% नर्सेज और एलाइड हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स होते हैं। लेकिन देखा जाए 2023 में तो लगभग पैंसठ lakh allied health care professionals की और नर्सेज की कमी देखने को मिली थी। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की अगर माने तो लगभग 2 करोड़ स्टूडेंट हर साल ट्वेल्थ पास करते हैं और उसके बाद इंडस्ट्रीज के लिए, डिग्रीज के लिए जाते हैं। लेकिन इंडस्ट्री के द्वारा उनमें से केवल 90 लाख को ही कैपेबल पाया जाता है, रोजगार के काबिल पाया जाता है। अब इन 90 लाख में से केवल 20 लाख ही ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो ग्रेजुएशन के बाद स्किल्ड जॉब पा पाते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इंडिया में स्किल बेस्ड कोर्सेज जो हैं ये जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज बन चुके हैं। लेकिन अब आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि Emversity एक स्मार्ट डिग्री कोर्स प्रोग्राम लाया है। इसके तहत आप ट्वेल्थ पास करने के बाद चाहे किसी भी स्ट्रीम से क्यों ना हो, आप इस अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के साथ जुड़ सकते हो और स्मार्ट डिग्री का लाभ उठा सकते हो। ये स्मार्ट डिग्री प्रोग्राम जो है ये इनकम के साथ आता है, मतलब आप पढ़ाई भी करते रहोगे, साथ साथ में आपकी अर्निंग भी होती रहेगी। तो लगभग 1 लाख से 1.5 लाख रुपए तक का स्टाइपेंड भी मिलेगा और ये गारंटीड होगा आपके कोर्सेज के साथ में। साथ ही साथ अगर आप ग्रेजुएट होते हो तो 2 साल के वर्क एक्सपीरियंस के साथ ग्रेजुएट होगे, ना कि किसी फ्रेशर की तरह। साथियों, Emversity का भी स्कॉलरशिप प्रोग्राम भी चल रहा है, जिसके तहत अगर आप नीट में स्कोर किए हुए हो 650 प्लस, तब मतलब अगर आप क्वालिफाई नहीं भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। 650 प्लस अगर आपका स्कोर है तब 3 लाख तक का अमाउंट वाला आप स्कॉलरशिप पा सकते हो। इसके अलावा 600 से 650 के बीच में अगर आपका स्कोर है तब भी आपको लगभग 1.5 लाख से ज़्यादा का मिल जाएगा स्कॉलरशिप।
पाँच सौ इक्यावन से पाँच सौ निन्यानवे पर एक लाख तक और पाँच सौ दस से पाँच सौ पचास नंबर वालों को पचहत्तर हजार तक की स्कॉलरशिप मिल सकती है। इसके अलावा अगर मान लीजिए आप नीट का एग्जाम नहीं भी दिए हैं और क्लास ट्वेल्थ में आपके 85 परसेंट से अबव मार्क्स हैं, तब आपको एक लाख रुपए तक का स्कॉलरशिप मिलेगा। और वहीं अगर 70 टू 85 परसेंट मार्क्स है तब भी आपको 60,000 तक का स्कॉलरशिप मिलेगा और 60 टू 70 परसेंट वाले क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स को फोर्टी के तक का अमाउंट वाला स्कॉलरशिप मिलेगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अभी जाकर के एनरोल कीजिए। बाकी इनके सभी मेडिकल कोर्सेज के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए इन नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश को कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन का पांचवां सदस्य देश घोषित किया गया? तो साथियों, अभी कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन का पांचवां सदस्य देश घोषित किया गया है बांग्लादेश को। कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन ये एक क्षेत्रीय सहयोग संगठन है जिसमें भारत के आसपास के देश है। शुरुआत में तो भारत, श्रीलंका और मालदीव ने मिलकर इसको स्थापित किया था, लेकिन अब धीरे-धीरे और देश जुड़ते जा रहे हैं, जैसे मॉरिशस जुड़ा, फिर उसके बाद अब बांग्लादेश को भी जोड़ा गया है। तो अब ये पांच देशों का समूह बन चुका है। कौन-कौन से देश हैं? मॉरिशस, मालदीव, श्रीलंका, भारत और बांग्लादेश। तो ये पांच देश हो चुके हैं, पांचवां देश अभी बना है बांग्लादेश, जिसको ऐड किया गया है। ठीक है जी। अच्छा, इस बार की मेजबानी जो है ये मॉरिशस कर रहा है, लेकिन ये मेजबानी वर्चुअल हो रही है। बांग्लादेश पांचवा सदस्य देश जुड़ा है और सेशल्स एक अभी पर्यवेक्षक के रूप में जुड़ा है, मतलब आने वाले समय में सेशल्स भी इसका सदस्य बन सकता है। कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन की स्थापना 2020 में की गई थी, तब भारत, श्रीलंका और मालदीव ने स्थापित किया था। बाद में मार्च 2022 में मॉरिशस जुड़ा और अब 2024 में जुड़ गया बांग्लादेश। क्लियर? इंपॉर्टेंट है, याद रखना, क्योंकि आगे चलकर ये संगठन बड़ा हो सकता है। कुछ और आयोजन सम्मेलन की बात करेंगे जो अभी हाल फिलहाल में आयोजित हुए हैं, जैसे सातवां ग्लोबल स्टार्टअप समिट नई दिल्ली में हुआ, नाटो शिखर सम्मेलन वाशिंगटन डीसी में, G seven summit most important Italy में हुआ, एससीओ शिखर सम्मेलन अस्ताना कजाकिस्तान में हुआ, ग्लोबल इंडिया एआई सम्मेलन ये नई दिल्ली में हुआ, अंतर्राष्ट्रीय डेयरी फेडरेशन का एशिया पैसिफिक शिखर सम्मेलन पहला था कोच्चि में हुआ, अंतरिक्ष के लिए योग ये बेंगलुरु में हुआ और 112वां अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन जिनेवा में हुआ। अगला, हाल ही में किसको न्यूज चैनल की सबसे बड़ी संस्था एनबीडीए का अध्यक्ष बनाया गया? तो दोस्तों, news broadcasting and digital association का नया अध्यक्ष बनाया गया है रजत शर्मा जी को। रजत शर्मा आप सब जानते होंगे इनको, आपकी अदालत से फेमस हैं। इसके अलावा आज की बात रजत शर्मा के साथ इनका एक फेमस शो भी आता है। इंडिया टीवी के एडिटर इन चीफ हैं और चेयरमैन भी हैं। तो इनको अभी हाल ही में news broadcaster and digital association का अध्यक्ष बनाया गया है, वो भी बिना किसी विरोध के, निर्विरोध तरीके से। तो रजत शर्मा, अब पहले ये जानो एनबीडीए क्या है।
एनबीडीए समझ लीजिए आप भारत भर में जो सबसे बड़ी न्यूज़ एजेंसीज हैं उनका एक ग्रुप है, एक संगठन है। जैसे मैंने आपको कई बार यूनियन के बारे में बताया है, अलग अलग चीज़ों की एक यूनियन होती है, ठीक है। जैसे बैंकिंग का यूनियन होता है, एसोसिएशन होता है, वकीलों का अपना यूनियन होता है, एसोसिएशन होता है, ऐसे ऐसे हर एक का यूनियन होता है, एसोसिएशन होता है संस्थाओं का, सेक्टर का कह सकते हैं बेसिकली। तो ऐसे मीडिया का ये यूनियन है। तो वो एनबीडीए जो है इसमें ये लोग आ, हर बार जो है अपना अपना अध्यक्ष चुनते हैं। तो यहाँ अविनाश पांडे जी अभी तक थे, अब इनकी जगह पर आएंगे रजत शर्मा, ठीक है। तो भारत में समाचार प्रसारकों का सबसे बड़ा ये संगठन है। तो एनबीडीए के अध्यक्ष होंगे। अच्छा, रजत शर्मा इससे पहले भी कई भूमिकाएं वैसे भी अदा कर चुके हैं, जैसे ये दिल्ली क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष थे और इन्होंने उसमें काफ़ी व्यापक रूप से सुधार किए थे, जैसे कि विराट कोहली के नाम से एक पवेलियन स्थापित किया था, फिरोज शाह कोटला मैदान का नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम किया था। इन्हीं के टाइम ये सब चीज़ें हुई थी। हालांकि उन्होंने आगे चल करके वहाँ से इस्तीफा दे दिया। और इंडिया टीवी से तो ये जुड़े ही हैं, इसके फाउंडर और चेयरमैन और एडिटर इन चीफ हैं। News broadcaster and digital association की स्थापना 2007 में की गई थी। यहाँ कुछ प्रमुख नियुक्तियां हैं, उनको हम लोग देख लेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। धीरेन्द्र ओझा जी को अभी पीआईबी का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है, ये भी मीडिया से संबंधित है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। रवि अग्रवाल जी सीबीडीटी के नए अध्यक्ष हैं, central board of direct taxes. Vikram Misri नए विदेश सचिव बने हैं, इनका नाम याद रखना। मार्क रूटे ये नाटो नाटो के नए महासचिव हैं, North Atlantic and Treaty Organization. Lieutenant General N S Raja Subramaniam ये भारत के उप सेना प्रमुख हैं। ओम बिरला जी अट्ठानवीं लोकसभा के अध्यक्ष बनाए गए, दोबारा से अध्यक्ष बने हैं लोकसभा के। भर्तृहरि महताब को इस बार प्रोटेम स्पीकर चुना गया था। राहुल गांधी लोकसभा में विपक्ष के नेता, लीडर ऑफ अपोजिशन बनाए गए। जेपी नड्डा राज्यसभा में सदन के नेता चुने गए। अगला, हाल ही में किस कंपनी ने भारत का पहला oil and gas ETF launch किया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने oil and gas ETF launch किया। ये ऑयल एंड गैस ईटीएफ क्या है इसको अभी मैं समझाऊंगा, एक एक चीज मैं आपको बताने वाला हूं। पहले ध्यान से आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल समझो। ये एक प्रकार का म्यूचुअल फंड है। म्यूचुअल फंड आप जानते हो भारत में बहुत सारी संस्थाएं अपना अपना म्यूचुअल फंड चलाती हैं। तो म्यूचुअल फंड और शेयर मार्केट में बहुत ही छोटा सा एक अंतर होता है, दोनों होते हैं शेयर मार्केट के लिए ही। जैसे शेयर मार्केट में अगर आपको नॉलेज है, आप डायरेक्ट किसी कंपनी का शेयर लेना चाहते हो, उसको बेचना चाहते हो और आपको ये पता है कि डायरेक्टली हमें पता है ये कंपनी ग्रो करेगी और उसमें हम इन्वेस्ट कर दें, वहाँ पर जो भी घाटा फायदा होगा वो सब मेरा। तो ये रिस्क आपका अगर लेना है तो आप शेयर मार्केट में डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपके पास पैसा बहुत है लेकिन आपके पास नॉलेज नहीं है, आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो कैसे करोगे? तो आपको क्या करना होगा, कुछ एक्सपर्ट की सहायता लेनी होगी। तो कुछ कंपनियों के म्यूचुअल फंड्स होते हैं, उनको आप लोगे अगर, तो फिर वो कंपनियां क्या करेंगी, आपके पैसे को कई सारी कंपनियों में अपना लगाएंगी और वहां से वो प्रॉफिट बनाएंगी। तो ये होता है म्यूचुअल फंड, मतलब कि एक स्टेप पहले। तो इसमें थोड़ा सा कंपेरेटिवली कम रिस्क रहता है।
तो ऐसे ही एक म्यूचुअल फंड है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल। तो इसने क्या किया है, अभी पहला, भारत का पहला oil and gas ETF launch किया है। इसमें क्या होगा, इसमें ये जितनी भी इंडिया की बड़ी बड़ी ऑयल और गैस की जो कंपनियां हैं उनके लिए एक अलग से traded fund, exchange traded fund यानी ईटीएफ बना दिया है। कुछ कंपनियों का, कुछ पंद्रह कंपनियों का एक ग्रुप होगा, ये जैसी परफॉर्म करेंगी उनके आधार पर, मतलब जैसे अगर आपका इंटरेस्ट है कि हम नहीं ऑयल एंड गैस में ही लगाना चाहते हैं पैसा, ठीक है, तो आप क्या करोगे कि ऑयल एंड गैस वाला इस ईटीएफ में आप म्यूचुअल फंड में लगा दोगे। तो ये लोग यहाँ गारंटी देते हैं, मतलब सिक्योरिटी देते हैं कि ये एक ईटीएफ चला रहे हैं जिसमें केवल ऑयल एंड गैस कंपनियां ही हैं और वो जैसा परफॉर्म करेंगी उसी में से वो इन्वेस्टमेंट करके उन पंद्रह में से इन्वेस्ट करके ये आपको प्रॉफिट दिलाएंगे। ठीक है, समझ में आई बात। निफ्टी, सेंसेक्स ये सब क्या होता है सर, इसको भी बता दीजिए एक बार। बिल्कुल बताएंगे। देखिए, भारत में शेयर मार्केट दो बड़ी शेयर मार्केट है। शेयर मार्केट जहां पर शेयर को मार्केट किया जाता है यानी खरीदा और बेचा जाता है। शेयर मतलब हिस्सा, हिस्सा किसका खरीदोगे, कंपनियों का। तो जहां पर कंपनियों का हिस्सा खरीदा और बेचा जाता है वो हुआ शेयर मार्केट। भारत में दो बड़ी शेयर मार्केट है, एक तो है दोस्तों एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और एक है बीएसई यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। इसमें आगे बढ़ने से पहले ये बात जान लो, बीएसई जो है ये एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है, सिर्फ भारत का नहीं एशिया का। ये 1875 में स्थापित हुआ था। अच्छा, एनएसई जो है ये नई दिल्ली में है, बीएसई जो है ये बॉम्बे में है। एनएसई में क्या हुआ कि बहुत सारी कंपनियां हैं जो लिस्ट की गई हैं, लेकिन इसमें ऐसी 50 कंपनियों का एक ग्रुप बनाया गया है जिसको देख करके ये ट्रैक कराया जाता है कि भाई अगर ये कैसा परफॉर्म कर रही हैं, अगर इनको आप देख लोगे तो पूरा पूरा मार्केट का एक ओवरव्यू मिल जाएगा कि मार्केट कैसा काम कर रहा है। तो इन 50 कंपनियों के ग्रुप को कहते हैं निफ्टी 50। क्या कहते हैं? निफ्टी 50। अच्छा, ऐसे ही बीएसई है। बीएसई का बीएसई ने क्या किया कि ये इन्होंने 30 कंपनियों का एक ग्रुप बनाया और कहा ये 30 कंपनियां जैसे परफॉर्म करेंगी उन्हीं को देख करके अंदाजा लगा लेना, ये 30 कंपनियां 30 अलग अलग सेक्टर से होंगी, उनको देखकर अंदाजा लगा लेना कि मार्केट कैसा चल रहा है। तो ये निफ्टी का जो ये 30 कंपनियों का ग्रुप है इसे कहा गया सेंसेक्स। क्या कहा गया? सेंसेक्स। तो सेंसेक्स और निफ्टी यही तो दोनों देखते हो ना आप मार्केट में कि सेंसेक्स आज इतना रेटिंग ऊपर चढ़ा, अस्सी हज़ार के आसपास पहुंच गया, या फिर आप सुनते हो निफ्टी 50 जो है ये चौंतीस हज़ार चालीस हज़ार के आसपास पहुंच गया, ऐसा ऐसा। तो ये वही है, ठीक है। चलिए, तो बाकी और भी शेयर मार्केट के बारे में जानना है तो कभी-कभी और बता दूंगा ऐसे धीरे-धीरे करके। टॉपिक पर वापस आते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी को किस देश के सर्वोच्च राजकीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों पीएम मोदी जी अभी रसिया और ऑस्ट्रिया के विजिट पर हैं। रसिया पहले गए, फिर वहां से ऑस्ट्रिया आए। तो दो दिवसीय इनकी ऑस्ट्रिया की भी यात्रा हुई अभी 9 और 10 जुलाई को, लेकिन उससे पहले रसिया गए थे। तो रसिया जब गए थे तो वहां पर सर्वोच्च राजकीय पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया।
और ये सर्वोच्च पुरस्कार जो है Order of Saint Andrew the Apostle, ये हालांकि 2019 में ही अनाउंस किया गया था, लेकिन अभी इनको सम्मानित किया गया है क्रेमलिन के सेंट एंड्रू हॉल में। रसिया ने खूब बढ़िया सम्मान दिया, खूब अच्छे तरीके से, मतलब अपनी पाले में करने के लिए भारत को इसने खूब बढ़िया से यहाँ पर इनका स्वागत सत्कार किया, घुमाया बैठा के बैटरी रिक्शा में, ठीक है। पीएम मोदी को आपने वीडियोज वगैरह देखे भी होंगे। तो फिलहाल ये पुरस्कार अभी दिया गया है पीएम मोदी को, the Order of Saint Andrew the Apostle. और कल की वीडियो मैंने आपको बताया था कि भारत और रूस मिलकर 2030 तक अपना ट्रेड जो है ये 100 बिलियन तक बढ़ा करके करना चाहते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना। तो ये दो बड़ी बातें निकल करके आई, ठीक है। बाकी अब इसके बाद ये ऑस्ट्रिया गए, ऑस्ट्रिया के बारे में अभी हम लोग आगे बात करेंगे कि ऑस्ट्रिया क्यों गए। दूसरी बात, यहाँ पर पीएम मोदी को मिले पुरस्कार हैं जो पिछले दिनों में मिले हुए हैं। हालांकि मैंने जैसे कि बताया भी आपको पहले भी, इस पर मैंने आपको एक वीडियो दी हुई है जिसमें पीएम मोदी को 2014 से आज तक जितने भी अवार्ड मिले हैं जितने देशों के द्वारा, वो सब इसमें जिक्र किया गया है। यहाँ पर हम लोग ओवरव्यू लेंगे कुछ लास्ट के टॉप 5 6 7 के। तो देखो, Order of the Druk Gyalpo Bhutan के द्वारा दिया गया 2024 में ही। पापुआ न्यू गिनी ने अपना highest civilian award Companion of the Order of Logohu दिया। ऐसे फिजी ने Companion of the Order of Fiji दिया। Grand Cross of the Legion of Honour ये फ्रांस ने दिया 2023 में। लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार सम्मानित किया गया भारत में। पलाऊ गणराज्य का एबाकल पुरस्कार मिला 2023 में। और ऑर्डर ऑफ नाइल ये मिला इजिप्ट के द्वारा 2023 में। क्लियर। अगला, हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास बिलेस्टिक 2024 का आयोजन कहां पर किया गया? तो बिरलेस्टिक 2024 इसका आयोजन दोस्तों किया गया कजाकिस्तान में। कजाकिस्तान में ये मल्टीनेशनल एक्सरसाइज था, इसमें कई सारे देश शामिल हुए। Uzbekistan, Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, ये पांच देश आए जो बेसिकली कहे जाते हैं कि ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं। तो ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो हैं मुख्य रूप से ये पांच, इनके बीच में 11 से 17 जुलाई के बीच में ये आ, हुआ अभ्यास। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, क्षेत्रीय रक्षा सहयोग और तत्परता को बढ़ाने के लिए। यहाँ पर कुछ और अभ्यास हैं जो पिछले दिनों में हुए हैं, आप इसका रिवीजन कर लोगे, अभी मैंने जल्दी में इसको बताया था, तो आज हम आगे बढ़ेंगे। हाल ही में जून के महीने के लिए ICC player of the month का अवार्ड किसे मिला? ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखो, पहली बार ऐसा हुआ, आईसीसी जो है 2021 से ही दे रहा है आईसीसी का प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड, ठीक है ना। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है जब पुरुष और महिला दोनों खिलाड़ी एक ही देश से हों और उस महीने के लिए जीते हुए हों। इस बार ऐसा हुआ है। जून 2024 के लिए जसप्रीत बुमराह और स्मृति मंधाना दोनों ही इंडियन प्लेयर हैं। एक पुरुष और एक महिला खिलाड़ी को दिया जाता है हर महीने।
दोनों ही इंडियन प्लेयर को इस बार का प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड मिला है। जसप्रीत बुमराह आप जानते हो भारत के स्टार बॉलर हैं और स्मृति मंधाना जो है ये भारतीय महिला टीम की बैट्समैन है, बैट्सवीमेन है। पहली बार ऐसा हुआ है, ध्यान रखना, एक ही देश के खिलाड़ी जो बने हैं। आईसीसी की बात करें तो 1909 में स्थापना हुई थी, ग्रेग बार्कले अध्यक्ष हैं, सीईओ हैं जेओ फलार्डिस, दुबई में इसका हेडक्वार्टर है। अभी आईसीसी का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ, कहाँ पर हुआ? अमेरिका में और वेस्ट इंडीज में, और इसको जीता भारत ने। अगला, पीएम मोदी ने 41 वर्षों के बाद किस देश की यात्रा करने वाले ये तीसरे प्रधानमंत्री बने? तो दोस्तों पीएम मोदी अभी हाल ही में ऑस्ट्रिया में पहुंचे हैं। ऑस्ट्रिया की यात्रा की और 41 वर्षों में किसी भारतीय प्राइम मिनिस्टर जाने वाले पहले बने हैं। मतलब पिछले 41 वर्षों में कोई भी भारतीय प्राइम मिनिस्टर नहीं गया है। इनसे पहले अठारह सॉरी उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में इंदिरा गांधी जी गई हुई थी ऑस्ट्रिया की यात्रा पर, और उनके बाद अब पीएम मोदी गए। इस बार जाने का मकसद क्या था? तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, दो बातें हैं। एक तो भारत और ऑस्ट्रिया के बीच में राजनयिक संबंध, डिप्लोमेटिक रिलेशन स्थापित हुए, 75 वर्ष कंप्लीट हो गए, तो 75वें वर्ष की वर्षगांठ मनाने के लिए गए। दूसरा, दूसरा बात यह है कि भारत चाह रहा है कि यूरोपियन यूनियन से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर समझौता हो जाए, एफटीए पर साइन हो जाए, तो इसके लिए यूरोपियन यूनियन के सदस्यों को वो एक प्रकार से अपने पाले में लेने की कोशिश कर रहा है। तो चूंकि ऑस्ट्रिया भी एक यूरोपियन यूनियन का मेंबर है, तो इसको भी समझ लो अपने उसमें लाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, जिससे अगर यूरोप से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो गया तो बहुत ज़्यादा व्यापार हम लोग यूरोप से भी बढ़ा पाएंगे और इंडिया को काफ़ी ज़्यादा फायदा भी होगा। ऑस्ट्रिया की बात करें तो राजधानी इसकी वियना है, मुद्रा इसकी यूरो, राष्ट्रपति हैं अलेक्जेंडर वान डेर बेलन। चलिए वर्ल्ड मैप में आपको दिखाता हूँ ऑस्ट्रिया है कहाँ पर। तो वर्ल्ड मैप में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर है अपना प्यारा भारत, यहाँ से आपको आना है यूरोप में। यूरोप में अगर आप आओगे, छोटा सा देश है स्लोवाकिया, यूक्रेन के बगल में स्लोवाकिया, स्लोवाकिया के बारे में बगल में ऑस्ट्रिया, ठीक है। आप इधर से भी आ सकते हो, इटली से भी, इटली आओगे, इटली के ऊपर आपको ऑस्ट्रिया दिखेगा, ठीक है। तो ये है ऑस्ट्रिया, छोटा सा देश है, वियना इसकी राजधानी होती है। कमेंट करके मुझे बताओ वियना में किसका हेडक्वार्टर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट संगठन है, कमेंट करके जरूर बताइए। अगला क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय क्षय रोग उन्मूलन कार्यक्रम का प्रमुख सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? तो दोस्तों राष्ट्रीय क्षय रोग उन्मूलन कार्यक्रम का प्रमुख सलाहकार नियुक्त किया गया है डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन को। डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन दोस्तों ये डब्ल्यू एच ओ की ये रह चुकी हैं चीफ साइंटिस्ट, ठीक है। वहां से इनको अभी नेशनल ट्यूबरक्लोसिस एलिमिनेशन प्रोग्राम का नया अध्यक्ष बनाया गया है, सलाहकार का, एडवाइजरी कमेटी का मेन एडवाइजर इनको नियुक्त किया गया है।
तो ये डब्ल्यू एच ओ में भी काफ़ी मदद कर चुकी हैं, काम कर चुकी हैं, ये पूर्व मुख्य वैज्ञानिक रह चुकी हैं। और भारत में भी ये भारतीय आयुर्वेद विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी आई सी एम आर की महानिदेशक भी रह चुकी हैं 2015 से 2017 तक। तो अब ये स्वास्थ्य मंत्रालय में होंगी राष्ट्रीय क्षय रोग उन्मूलन कार्यक्रम की मुख्य सलाहकार। ठीक है, एक और जरूरी बात, भारत जो है ये टीबी मुक्त करने पर लगा हुआ है। 2025 तक भारत का लक्ष्य था कि टीबी उन्मूलन किया जाए, टीबी मुक्त भारत किया जाए। इसके लिए भारत सरकार ने निक्षय मित्र अभियान चलाया हुआ है, इसको ध्यान रखना। अब चूंकि 2025 आने ही वाला है तो ऐसे में निक्षय मित्र अभियान का कितना रिजल्ट आया ये भी सामने आने को मिलेगा। हो सकता है भारत टीबी मुक्त हो जाए, ठीक है, तो 2025 में ये डाटा भी आ जाएगा अगर हुआ कि नहीं हुआ। ठीक है, तो निक्षय मित्र अभियान मतलब चर्च में रहने वाला है। अगला, हाल ही में वेलनेस ब्रांड हुप के निवेशक और ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किस एथलीट को शामिल किया गया? तो हुप जो अपने आप को क्लेम कर रहा है कि ये इंडिया का पहला वेलनेस ब्रांड है, इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर और इन्वेस्टर के रूप में चुना है पीवी सिंधु को। पीवी सिंधु आप जानते हो, पुरसेला वेंकटा सिंधु इनका पूरा नाम है, हैदराबाद की रहने वाली हैं, भारत की दिग्गज बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। दो ओलंपिक मेडल जीतने वाली इकलौती भारतीय महिला ये खिलाड़ी हैं। तो ये हुप ब्रांड की होंगी ये ब्रांड एम्बेसडर, साथ ही साथ इन्वेस्टर भी होंगी। आजकल जो ब्रांड एम्बेसडर बन, बनते हैं जो सेलिब्रिटी, वो उसमें देखते हैं अगर अच्छा स्टार्टअप है तो उसमें इन्वेस्टमेंट भी कर देते हैं, उसके मालिक भी बन जाते हैं। तो इंडिया का पहला वेलनेस ब्रांड है ये हुप और इसका ब्रांड एम्बेसडर होंगी ये। ठीक है, आगे यहाँ पर कुछ और ब्रांड और उनके एम्बेसडर हैं, जैसे सुमित नांगल को अभी बैंक ऑफ बड़ौदा ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। तंबाकू नियंत्रण के लिए भी पीवी सिंधु को बनाया गया था ब्रांड एम्बेसडर। गुरुग्राम प्रशासन ने यजुवेंद्र चहल को बनाया ब्रांड एम्बेसडर। यूनिसेफ इंडिया ने करीना कपूर खान को बनाया और एसबीआई ने एम एस धोनी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। लास्ट क्वेश्चन आज का बहुत इंपॉर्टेंट है, राजस्थान स्पेशल एग्जाम की तैयारी करने वालों वाले स्टूडेंट के लिए खास करके। अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने 4.9 लाख करोड़ रुपए का बजट पेश किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में राजस्थान सरकार ने 4.9 लाख करोड़ रुपए का बजट पेश किया है। राजस्थान की उप मुख्यमंत्री और साथ ही साथ वित्त मंत्री हैं दिया कुमारी, इन्होंने इस बजट को पेश किया। ढाई घंटे का इनका भाषण रहा और इस भाषण में उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें अनाउंस करी। क्योंकि इस बार राजस्थान के बजट में बहुत कुछ नया देखने को मिला, बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें अनाउंस की गई हैं। हालांकि अब देखा जाएगा पूरा हो पाता है कि नहीं, लेकिन बड़े बड़े डिसीजंस लिए गए हैं, इसलिए इस बार का राजस्थान का बजट न्यूज़ में भी काफ़ी ज़्यादा रहा था। थोड़ा सा एक ओवरव्यू ले लेते हैं। 4.9 लाख करोड़ रुपए का ये बजट है फाइनेंशियल ईयर 2024-25 के लिए। इसमें स्वास्थ्य बजट पर सत्ताईस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। जलापूर्ति परियोजनाओं पर 20,000 करोड़। खाटू श्याम जी का मंदिर कॉरिडोर बनेगा, जैसे आप देखिए काशी विश्वनाथ कॉरिडोर, महाकाल कॉरिडोर, ऐसे ही अब यहाँ खाटू श्याम जी मंदिर कॉरिडोर बनेगा। Amrit global technology and application में 200 करोड़ रुपए, अमृत 2.0 योजना में 5,180 करोड़ रुपए, साथ ही साथ 2750 किलोमीटर से अधिक 9 ग्रीन फील्ड एक्सप्रेस वेज बनाए जाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण घोषणा, 30 पर्यटन स्थलों के विकास के लिए 200 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, मतलब पर्यटन स्थलों का विकास किया जाएगा। जयपुर में एक भव्य राजस्थान मंडपम का निर्माण किया जाएगा। ये कॉन्क्लेव सेंटर होगा, कन्वेंशन सेंटर होगा, और ये कन्वेंशन सेंटर ठीक वैसे ही जैसे भारत मंडपम है तो जहाँ पर जी ट्वेंटी वगैरह होस्ट हुआ, ऐसे ही यहाँ पर राजस्थान में एक राजस्थान मंडपम बनेगा। और ये हो सकता है इंटरनेशनल लेवल का बनाए, जब इतना खर्च करके बना रहे हैं तो, तो यानी कि इंटरनेशनली भी समिट्स वगैरह हो पाएंगी। अभी क्या होता है, भारत में जब भी कोई बड़ी समिट करानी होती है तो मजबूरी बस केवल एक ही चारा रहता है, दिल्ली में ही कराओ, ठीक है ना। तो हम लोग और जगहों पर ऐसे करा सकते हैं, जैसे यूपी में भी करा सकते हैं, रुद्राक्ष आप देख रहे हो बनारस में है, बना है, ऐसे ऐसे और राज्यों में भी करा सकते हैं। फिलहाल ये तो थी हमारी आज की वीडियो, कैसी लगी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। लास्ट में जाते जाते Emversity को भी आप चेकआउट कीजिए, अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं इसमें या आपकी कोई रिलेटिव एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनके पास भी वीडियो को शेयर कीजिए। लास्ट डे के क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं। जनरेटिव एआई इनोवेशन इंडेक्स में पहले पर कौन है? चाइना है, भारत पांचवें पर है। सोलर पैनल से संबंधित घर घर सोलर पहल की शुरुआत उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर से हुई, टाटा ने जो शुरू की है। आज आपको क्या बताना है? आज आपको बताना है एस बी एस एफ के महानिदेशक कौन है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के महानिदेशक वर्तमान में कौन है। इसके अलावा अठारह सौ बहत्तर में पहली जनगणना हुई थी, तो उस टाइम पर कार्यकाल या शासनकाल किसका था भारत में? कमेंट करके दोनों का आंसर दीजिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है और इसकी पीडीएफ आप जानते हो टेलीग्राम पर तो मिलेगी ही, साथ ही साथ MJT ऐप पर भी आपको पीडीएफ और क्विज मिल जाएगी, वहां से भी आप एक्सेस कर सकते हो। Thank you so much video देखने के लिए, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।